गुड मॉर्णिंग स्टूडेंट्स तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं और समेस्टर एक्जाम्स के रिजल्ट के बारे में की BBA 1st समेस्टर, BBA 3rd समेस्टर और BBA 5th समेस्टर का रिजल्ट का पब्लिश होगा तो इस वीडियो के साथ लास तक बने रहें, चलो शुरू करते हैं जैसा कि आपको पता ही होगा G&U 8 समेस्टर एक्जाम्स 15 नुवंबर 2 या 23 से शुरू होगे थे और 23 दिसंबर 2 या 23 को कम्प्लीट भी होगे थे उसके बाद सभी स्टूडेंस की अंसर शीट G&U एक्जामिनेशन डिपार्टमेंट पहुँच गई थी और अंसर शीट की चेकिंग भी शुरू हो गई है और जो आपके 8 समेस्टर एक्जाम्स का रिजल्ट है वो 14-15 फरवरी से पब्लिश होना शुरू हो जाएगा और अब बात करते हैं कि BBA क्लासेस का रिजल्ट का पब्लिश होगा तो BBA 1 समेस्टर का रिजल्ट 9 मार्च से 18 मार्च के बीच बीच में पब्लिश हो जाएगा BBA 3 समस्टर का रिजल्ट 6 मार्च से 16 मार्च के बीच बीच में पब्लिश हो जाएगा और BBA 5 समस्टर का रिजल्ट 4 मार्च से 15 मार्च के बीच बीच में पब्लिश हो जाएगा तो सबसे पहले 5 समस्टर के रिजल्ट पब्लिश होंगे उसके बाद 3rd semester वालों के और फिर last में 1rd semester वालों के तो जैसे ही कोई और अपडेट आती है आपके result के बारे में हम आपको inform कर देंगे तब तक आप सब इस वीडियो को लाइक कर दो शेयर कर दो सभी friends के साथ चैनल जुरूर subscribe कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना थैंक यू